Hello friends, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे ब्रदर गैस वर्सेस KAB के बीच जो मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ सेमीफाइनल मैच है। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की टीम प्लस आपको कौन सी टीम स्ट्रांग है, कौन सी वीक रहेगी, वेदर न्यूज़, पिच रिपोर्ट, सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया, और आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करते हो टेलीग्राम को तो आप किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो डायरेक्ट लिंक का ही यूज़ करना ताकि आप सही चैनल के साथ जुड़ पाओ। डायरेक्ट आप लिंक पे क्लिक करोगे तो सही चैनल ओपन होगा, उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। अब आते हैं मेन मुद्दे पे वीडियो के। फर्स्ट ऑफ ऑल बात की जाए तो ये सेमीफाइनल मैच है, ठीक है। बाकी इंपॉर्टेंट रहेगा, फर्स्ट सेमीफाइनल मैच है और कौन सी टीम स्ट्रांग है कौन सी वीक है। दोनों टीम इक्वली स्ट्रांग है, इक्वली वीक है। आप किसी भी टीम को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, दोनों में से कोई भी टीम मैच जीत सकती है। आ, कहीं ना कहीं अगर बताया जाए तो यहाँ पे पिच रिपोर्ट वेदर के बारे में अगर बात की जाए तो उससे आगे आते हैं। बात की जाए इन्वेस्टमेंट की, इस मैच में मीडियम इन्वेस्टमेंट रखना उतना ज़्यादा मत करना, ठीक है। ग्रैंड लीग पे थोड़ा फोकस बनाए रखेंगे। तो देखो वेन्यू जो है वो सेम रहने वाला है जिसमें तक सारे मैच जो है Sharjah cricket stadium, Sharjah ground, और वेदर क्लियर है, रेन का अभी कोई चांस नहीं है। बाकी यहाँ पे बात किया पिच के बारे में तो पिच है बैटिंग फेवर। अब देखो पूरे टूर्नामेंट में हुआ क्या, जिन टीम की बैटिंग लाइनअप अच्छी है और जिनको एक बार स्टार्ट अच्छा मिल गया उन टीमों ने बड़ा स्कोर किया, दो सौ से दो सौ भी मारे, दो सौ के ऊपर भी स्कोर किया है। बीच के कुछ मैचेस हाई स्कोरिंग नहीं रहे थे, बट लास्ट के कुछ मैचेस फिर से हाई स्कोरिंग रहे हैं। एक्सपेक्ट करते इस वाले मैच में हाई स्कोरिंग तो नहीं बोलूंगा, एक सौ साठ एक सौ सत्तर के आसपास देखने को मिल सकता है, क्योंकि एक सेमीफाइनल मैच है, थोड़ा प्रेशर भी होगा। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो एक सौ साठ एक सौ सत्तर के अराउंड आप स्कोर को आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इस मैच में ऑन एन एवरेज बेसिस पे। बाकी देखा जाए तो यहाँ पे पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहने वाले KAB की टीम की क्या रहने वाले, इससे पहले KAB की टीम ने अभी तक टूर्नामेंट में छः मैचेस खेले, जिसमें से चार मैच विन करे हैं और दो मैच सिर्फ हारे हैं। तो कहीं ना कहीं अच्छी परफॉर्मेंस इनकी रही है। हर मैच में क्या परफॉर्मेंस किया, एक सौ इकतीस पे पाँच, एक सौ छप्पन पे छः, एक सौ अड़तालीस पे आठ, एक सौ तैंतीस पे एक, दो सौ एक पे चार, एक सौ चवालीस पे पाँच। तो टीम ने सिर्फ एक बार दो सौ से ऊपर स्कोर किया छः मैचेस में और एक बार डेढ़ सौ से ऊपर किया, बाकी चार बार डेढ़ सौ से नीचे स्कोर रहा है टीम का।
ठीक है। बाकी विकेट लॉस और विकेट टेकन क्या रहने वाली चाहिए? विकेट लॉस्ट का मतलब यह टीम ने अभी तक टोटल छः मैच में कितने विकेट्स खोए हैं, काउंट कर लो। पाँच या छः या ग्यारह और आठ उन्नीस और एक बीस और चार चौबीस और चार उनतीस, उनतीस विकेट खोए छः मैचेस में। अगर छः मैचेस से उनतीस को डिवाइड करोगे तो ऑन एन एवरेज पाँच विकेट पर मैच आता है। तो अगर टी ट्वेंटी मैच में कोई टीम पाँच विकेट पर मैच खोती है तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो टीम की बैटिंग सही मानी जाती है। बाकी विकेट टेकन के बारे में बात करें तो इनके बॉलर्स कितने विकेट लेते हैं दूसरी टीम के, अगर पाँच छः मैचेस से डिवाइड करोगे तो आता है आठ से नौ विकेट पर मैच। तो इससे एक चीज़ जरूर पता चलती है इनकी बॉलिंग बहुत अच्छी है, आठ से नौ विकेट दूसरी टीम में गिराती है ऑलमोस्ट हर मैच में, अपने विकेट्स कम खोती है, तो कहीं ना कहीं टीम की बैटिंग भी अच्छी है, बॉलिंग भी अच्छी है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे इनके पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो टीम की रहने वाली है वो क्या रहने वाली है। देखो आहन फर्नांडिस इनके लिए ओपनिंग करने आ रहा है। लास्ट बात की जाए तो इस टूर्नामेंट अभी तक पच्चीस चार मैच खेला, पच्चीस छप्पन बासठ एक, चार में से दो बार इसने हाफ सेंचुरी स्कोर किया है और कहीं ना कहीं अच्छी परफॉर्मेंस करे और एक टीम में पार्ट टाइम चार ओवर बॉलिंग भी करी थी जहां दो विकेट लिए थे। तो रेगुलर बॉलर नहीं, हर मैच में बॉलिंग नहीं करता है, पार्ट टाइमर है, तो बॉलिंग से एक्सपेक्टेशन मत रखना और बैटिंग से अच्छी परफॉर्मेंस करिए, चार में से दो हाफ सेंचुरी तो इंपॉर्टेंट बनता है। फहाद नवाज उनका कैप्टन है, सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा इनकी टीम का। अभी तक देखोगे तो परफॉर्मेंस अभी फहाद नवाज की तीन रन, इकहत्तर रन, तीन रन, छियासठ run, sixty seven run, zero run. तो यहाँ पे देखोगे तो फहाद नवाज ने दो हाफ सेंचुरी, एक बार सैंतालीस और तीन मैच में थोड़ा स्लो स्कोरिंग रहा, जीरो तीन तीन। बाकी बॉलिंग ऑलमोस्ट हर मैच में करी है, सिर्फ एक दो मैच को छोड़ के। तो अभी तक यहाँ पे टोटल देखोगे तो पांच विकेट भी निकाल चुका है फहाद नवाज। तो कहीं ना कहीं आपके लिए कैप्टनसी वगैरह के लिए इंपॉर्टेंट बनेगा टीम का कैप्टन है, ओपनिंग कर रहा है, बैटिंग से अच्छी परफॉर्मेंस कर रहा है, बॉलिंग अच्छी कर रहा है, तो कहीं ना कहीं बोलूंगा तो फहाद नवाज आपके लिए कैप्टनसी के लिए सेफ ऑप्शन रहेगा स्मॉल लीग में। बाकी है डब्ल्यू जूट, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। रीजन ये है कि रेगुलर बॉलर नहीं है, दूसरा बैटिंग से उतनी अभी तक कोई खास इनिंग अभी तक खेली नहीं है, बीस पच्चीस के आसपास स्कोर करता है, बट एक बड़ी इनिंग अभी तक आई नहीं है, तो इसलिए डब्ल्यू जूट को इंपॉर्टेंट नहीं समझा, सिर्फ एक ही विकेट अभी तक लिया है। लवप्रीत बाजवा के बारे में अगर बात की जाए तो one of the most consistent player इनकी टीम का, पाँच में से दो मैचेस में हाफ सेंचुरी इसने स्कोर करी और दो बार तीस से ऊपर किया, एक बार उन्नीस करा, तो कहीं ना कहीं टीम के लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, आपको टीम से मिस नहीं करना चाहिए, बाजवा को इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी ग्रैंड लीग टीम में वाइस कैप्टनसी भी कर सकते हो। बाकी है यहाँ पे अश्वत्थ वल अश्वना अश्वंत अश्वंत वल थापा विकेट कीपिंग करते हुए नजर आएगा टीम के लिए और यहाँ पे अड़तीस लास्ट मैच में बहुत अच्छी इनिंग के लिए not out, उससे पहले एक मैच में चौदह रन मारे थे, तो कहीं ना कहीं आप इसको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है तो कर सकते हो, स्मॉल लीग के लिए उतना सेफ ऑप्शन नहीं मानूंगा। अली तैमूर इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, ग्यारह छः सोलह इक्कीस दो इंपॉर्टेंट नहीं है। मोहम्मद फरूद्दीन इंपॉर्टेंट रहेगा, टूर्नामेंट अभी तक टोटल पाँच मैच इसमें बारह विकेट निकाल चुका है, जिसमें से पहले मैच में छः विकेट लेते, एक मैच में छः विकेट भी ले चुका है और हर मैच में तीन से चार ओवर कर रहा है और बारह विकेट निकाल चुका है पांच मैचेस में, इंपॉर्टेंट बनेगा, इवन वाइस कैप्टनसी भी कर सकते हो। आसिफ अयाज सिर्फ चार ही विकेट ले पाए टूर्नामेंट में चार मैच में, इसलिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। अगर हमारे पास बेटर ऑप्शन है ग्रैंड लीग में चाहो तो थोड़ा डिफरेंट जाके रिस्की टीम में ट्राई कर सकते हो। उबैदुर रहमान भी कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं, छह मैच में सिर्फ तीन ही विकेट निकाल पाया।
ओ अली के बारे में बात किया तो एक ही विकेट निकाला, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। मयप्पन इंपॉर्टेंट रहेगा, सबसे बड़ा रीजन ये है कि जो यूएई की इंटरनेशनल टीम है उसके लिए खेलता है 2019 में, और जो अंडर 19 वर्ल्ड कप हुआ था उस टीम का पार्ट था। और इंटरनेशनल लास्ट ईयर आयरलैंड के अगेंस्ट भी एक मैच खेला, इसमें 4 विकेट लेता आयरलैंड के अगेंस्ट, जो कि एक इंटरनेशनल लेवल की स्ट्रॉन्ग टीम है। और अभी तक इस टूर्नामेंट में 6 मैचेस में 13 विकेट निकाल चुका है। आपके लिए वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी के लिए बहुत बढ़िया पिक बनता है कार्तिक मयप्पन। डेथ ओवर्स क्या होता है, 15 से 20 ओवर के बीच आपको फहद नवाज मयप्पन बॉलिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी बेंच में जो प्लेयर बैठे उनके स्टैट्स आप चेकआउट कर सकते हैं, जिनमें से मकसूद ने एक मैच खेला जहाँ 3 ओवर में 1 विकेट लिया है, इस्माइल ने 2 मैचेस में सिर्फ 1 विकेट लिया है, जैनुल्लाह ने सिर्फ बैटिंग करी, कुछ खास कंट्रीब्यूशन किया नहीं है। सलमान खान लास्ट मैच खेला था, अगर ये प्लेइंग इलेवन में आए तो जरूर टीम में ट्राई करना। रीजन आप सब बताता हूँ, सिर्फ 2 मैच खेला और 2 मैच में 4 विकेट निकाल चुका और बैटिंग भी करता, ऑलराउंडर है, तो इसलिए सलमान खान खेलेगा तो 100% आपको टीम में लेना, ऑलराउंडर सेक्शन में मिल जाएगा। बाकी इकरम ने 17 और 0 मारे, बाकी और कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेरे लिए बनेगा यहाँ पे आहन फर्नांडिस, फहाद नवाज, लवप्रीत बाजवा, 3 हो गए। चौथा बोलूँगा फराजुद्दीन, पांचवा बोलूँगा मैं कार्तिक मयप्पन और छठा बोलूँगा यहाँ पे जो बाहर बाई चांस अगर प्लेइंग इलेवन में आए यहाँ पे सलमान खान, तो 6 प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे केबी की टीम से। ब्रदर गैस की टीम के बारे में अगर बात की जाए तो उनकी टीम ने अभी तक 6 मैच खेले, जिसमें से पांच इन्होंने टीम ने 4 मैच विन करे। और बात की जाए ब्रदर गैस की टीम ने 6 में से 5 मैच विन करे, टॉप पॉइंट्स लेवल बिल्कुल टॉप पे, और एक मैच हारे सिर्फ। और बात की जाए तो विकेट लॉस और विकेट टेकन, इससे पहले एक टीम ने क्या स्कोर किया, 250 मार चुकी है एक बार टीम, एक बार 228 से। इससे पहले टीम की बैटिंग कितनी स्ट्रांग है, बड़ा स्कोर कर देते हैं कभी भी। एक मैच में 159 मारे, 101, 171, 87 पे 2। अगर कोई टीम दो बार 200 से ऊपर मार सकती है तो कहीं ना कहीं उसकी बैटिंग बहुत स्ट्रॉन्ग नजर आती है। 38 और 51, 38 खोए, 51 विकेट लिए। तो 6 मैचेस से डिवाइड करोगे तो ऑन एन एवरेज 6 से 7 विकेट पर मैच। कंपेयर करोगे केबी की टीम से थोड़े ज़्यादा विकेट्स खोते हैं, बट उतने भी ज़्यादा नहीं है, ठीक दोनों की बैटिंग को आप इक्वली मान सकते हो। अब बॉलिंग के मामले में बोले तो यहाँ पे विकेट टेकन के मामले में इनकी टीम ने 7 से 8 विकेट पर मैच, उनके 8 से 9 विकेट पर मैच उनके भी। तो बॉलिंग के और बैटिंग के मामले में देखो ज़्यादा फर्क नहीं है टीम में, तो दोनों का मैं इसलिए बोल रहा हूँ इक्वली कंसिडर कर सकते हो। बट टीम ने यहाँ पे हाई बहुत दो बार 200 से ऊपर स्कोर किया, एक बार 250 से ऊपर स्कोर किया, तो कहीं ना कहीं थोड़ी डेंजरस बैटिंग इनकी है। अगर चलेंगे बैट्समैन तो बड़ा स्कोर कर सकते हैं। बाकी एम वसीम के बारे में बात की जाए तो लास्ट मैच में 74 not out की अच्छी इनिंग खेली, फिर 25, फिर 17, फिर 22, ये 3-4 इनिंग्स खेली है, जिसमें से एक मैच में 2 ओवर बॉलिंग करी जहां 2 विकेट लिए है। तो कहीं ना कहीं बात की जाए तो रेगुलर बॉलर नहीं है, बट कहीं ना कहीं अगर एक, एक आपको ध्यान होगा, एक मोहम्मद वसीम एक दूसरा प्लेयर था, आ, वो दूसरा प्लेयर है, ध्यान रखना, एक वसीम जो यूएई का one of the best batsman है, जो इंटरनेशनल भी खेल चुका है, वो मोहम्मद वसीम दूसरा प्लेयर है और ये दूसरा वाला है, ठीक है। बाकी अगर बात की जाए तो 74 मारे इसने, या 25, 17, 22, एक मैच पार्ट टाइम बॉलिंग करी जहाँ दो ओवर 2 विकेट भी लिए, तो 2 आप टीम में ले सकते हो, सेफ ऑप्शन बन सकता है। बाकी हमदन ताहिर ने पहले मैच में सेंचुरी मारी, उसके बाद उतना कोई खास बड़ा स्कोर किया नहीं, but still wicket keeping plus opening करेगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा, टीम में ले सकते हो।
बाकी यहाँ पे है उस्मान खान, इंपॉर्टेंट रहेगा, जैसे अभी Pakistan super League चल रही है ना psl, वो ये खेल चुका है उसको, तो इसलिए मैंने आपको पहले ही मैच जो खेला उसमें बोला था कि इसको टीम में लेंगे। हमने कैप्टनसी कैप्टनसी की थी, हमारी ग्रैंड लीग में मिनी ग्रैंड लीग विन भी हुई थी। तो 121 मारे थे पहले मैच में, फिर 4 16 0, अभी टोटल 5 मैच 173 रन बना चुका है यहाँ पे उस्मान खान। और पी और आ, मतलब एमिरेट्स डी टेन एक होता है टूर्नामेंट यूएई में 10-10 ओवर का, उसमें। बाकी अभी तक इस टूर्नामेंट में एक मैच में अच्छी इनिंग खेली, बाकी लास्ट तीन मैच में कुछ खास इनिंग आई नहीं है, बट स्टिल इग्नोर करने वाला प्लेयर ने ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी या कैप्टनसी भी करोगे। बाकी यहाँ पे बात की जाए जीनू जनार्दन, जो कि एक ऑलराउंडर है, ज़्यादा ओवर्स नहीं कर रहा, अभी तक टोटल टूर्नामेंट है 5 विकेट्स लिए हैं और बैटिंग से 29 24 ये इनिंग्स खेली। बैटिंग से अभी तक कोई बड़ी इनिंग आई नहीं है, बॉलिंग से भी कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं है, बट स्टिल थोड़ा बहुत बैटिंग करता है, बॉलिंग करता है, मिडिल ऑर्डर पर खेलता है, इसलिए ले सकते हो टीम में। बाकी दाऊद इजाज इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, 6 में से सिर्फ 2 ही मैच में बॉलिंग करी है, बॉलिंग से एक्सपेक्टेशन ज़्यादा मत रखना, 3 विकेट अभी तक लिए है सिर्फ। बाकी बैटिंग से 22 22 और 44 से 3 इनिंग्स खेली है। तनवीर जावेद के बारे में बात की तो इसने पहले मैच में आते ही सेंचुरी लगा, उसके बाद इसकी बैटिंग नहीं आती क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे जाता है, इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा स्मॉल लीग में। उमर फारूक ने टोटल 4 मैच में 5 विकेट लिए हैं और मोहम्मद अजहर सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर रहेगा इनकी टीम का, 13 विकेट्स निकाल चुका है सोफा टूर्नामेंट में, तो इसलिए इसको कैप्टनसी कैप्टनसी भी आप ग्रैंड लीग में कर सकते हो। बाकी यहाँ पे है मोहम्मद अमीन ने 8 विकेट लिए है, अली ने 7 विकेट लिए है और यहाँ पे जावेद ने 5 विकेट लिए। तो इन तीनों में से देखा जाए तो किसी दो को लेना, तो जैड अली और आमीन को लेना, और अली और आमीन में से भी किसी एक को कंसीडर करूँगा तो आप अली को थोड़ा ज़्यादा प्रेफर कर सकते हो, ठीक है। बाकी अमीन ने भी 8 विकेट निकाले। बाकी बेंच में जो प्लेयर बैट डेथ ओवर्स में इनके लिए जैड अली और एम अजहर बॉलिंग करेंगे, इसलिए मैं अजहर को थोड़ा, अली को थोड़ा ज़्यादा प्रेफर कर रहा हूँ। बाकी आमीन ने आबिद के बारे में बात की जाए तो जैड आबिद की परफॉर्मेंस सही है, कुछ खास रही नहीं, मनसद की 1 विकेट निकाल पाया, अल्ताफ ने एक मैच में 1 रन मारा, बाकी और कोई इतना इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। अब इंपॉर्टेंट प्लेयर बोलोगे तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे रहेगा आपके लिए वसीम, हमदन ताहिर, उस्मान खान, जीजू जनार्दन। बाकी ग्रैंड लीग में इजाज को कर सकते हो, बाकी अजहर को लिया, आमीन को और जैड अली, ये कुछ प्लेयर रहेंगे इनकी टीम से इंपॉर्टेंट। फिलहाल आपको एक स्मॉल लीग की टीम और चार से चार ग्रैंड लीग की टीम फटाफट से पहले स्मॉल लीग की टीम को क्रिएट करते हैं। मेरे अकॉर्डिंग स्मॉल लीग की टीम आपके लिए ये बन सकती है, इसमें चेंज आप कर सकते हो। मैंने किया कि यहाँ पे एल सिंह को लिया, एच ताहिर को लिया, दोनों ही टीम के अपने बेस्ट बैट्समैन है, दोनों ही बोलोगे तो अच्छी परफॉर्मेंस अभी तक टूर्नामेंट में रही है। जहाँ एच ताहिर एक सेंचुरी स्कोर कर चुका है, एल सिंह ने भी 2 हाफ सेंचुरी स्कोर करी है और वल थापा सिर्फ एक आधे मैच में चला तो रेगुलर प्लेयर नहीं है, तो रेगुलर कंसिस्टेंट परफॉर्मर नहीं है। दूसरा बैटिंग ऑर्डर में नीचे, इसलिए इन दोनों के साथ जा रहा हूँ। बाकी मैंने यू खान को लिया, फहाद नवाज को लिया और फर्नांडिस को लिया। ग्रैंड लीग में आप किसको ट्राई कर सकते हो, इजाज को। जावेद का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे था, इसलिए सिर्फ पहले मैच का इसको मौका इतना मिला नहीं है। बाकी मैंने लिया जंजू जनार्दन को, एस खान को और यहाँ पे लिया फरुद्दीन को। अगर आप फरुद्दीन यहाँ पे एस खान नहीं खेलता उस केस में आप मोहम्मद वसीम के साथ जा सकते हो, वसीम मोहम्मद के साथ, और या फिर एक एक्स्ट्रा बॉलर आमीन के साथ जा सकते हो, तो ये कर सकते हो आप, ठीक है, अगर यहाँ पे एस खान नहीं खेलता। बाकी मैंने लिया यहाँ पे जैड अली को, यहाँ पे मयप्पन को और एम अजहर को। आपके पास और ऑप्शन है, जैसे एम अमीन को ट्राई कर सकते हो, और फिलहाल कोई और इम्पोर्टेंट नहीं है।
कैप्टनसी दे रहा हूँ मैं फहद नवाज को, वाइस कैप्टनसी में दे रहा हूँ कार्तिक मयप्पन को। आपके पास जो कैप्टनसी कैप्टनसी के ऑप्शन है वो है यहाँ पे M Farazuddin, M Azhar, U Khan, इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बाकी ग्रैंड लीग की टीम वन जो मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए रहेगी वो ये रहने वाली है। ग्रैंड लीग की टीम टू ये रहेगी, ग्रैंड लीग की टीम थ्री ये रहेगी, ग्रैंड लीग की टीम फोर ये रहेगी, ठीक है। बाकी small league plus grand league की जो फाइनल अपडेटेड टीम होगी मैं आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। बाकी सेम टीम आप अगर अदर ऐप में लगाना चाहो तो लगा सकते हो, फिलहाल मुझे लगता नहीं इसमें कोई क्रेडिट इशू आएगा, तो अदर ऐप में भी सेम टीम को लगा सकते हो। बाकी फाइनल जो टीम होगी और फिर भी कोई क्रेडिट इशू आता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, जब टीम दूंगा फाइनल तो इसकी जगह इस प्लेयर को ले सकते हो, ठीक है। आप अदर ऐप पे भी इस टीम को लगा सकते हो। तो मिलते हैं फाइनल टीम में टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।